Importance of Himalayas. Himalayan mountain range जो है उसकी क्या क्या इंपॉर्टेंस है हमारे इंडिया में, तो चलिए देख लेते हैं। पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि ये जो Himalayas हैं वो हमारे इंडिया में कहाँ पर अवेलेबल हैं, तो चलिए देख लेते हैं। ये Himalayas हमारे इंडिया में नॉर्थ ईस्टर्न साइड में अवेलेबल हैं। ये एक माउंटेन रेंज है, ये एक यंग फोल्डेड माउंटेन्स है। तो चलिए देख लेते हैं importance of Himalayas. Climatic influence, हमारे इंडिया के क्लाइमेट को ये बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करता है। डिफेंस, जैसे कि हम एंशियंट टाइम से देखें तो बहुत सारे इन्वेडर्स ने हमारे हिंदुस्तान को हमला करने की कोशिश की, उसमें तो बहुत सारे सक्सेसफुल भी हो गए और ये हमें चाइनीज़ के हमलों से बचाए रखता है आज भी। डिफेंस में Himalayas इस तरह काम करते हैं, यहाँ पर शदीद ठंड और बर्फ़ की वजह से लोग इसको क्रॉस करने के बारे में इमेजिन भी नहीं कर सकते। अगर इसको क्रॉस करने की कोशिश भी की तो आधे रास्ते में ही इनका काम तमाम हो जाएगा और वो हमारे इंडिया को इन्वेट करने के बारे में सोच भी नहीं सकते। सोर्स ऑफ रिवर, ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्स है रिवर्स का हमारे इंडिया में। तो इससे बहुत सारे रिवर्स निकलते हैं, जैसे कि बड़ी रिवर्स हो गई, इंडस, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, ऐसी सारी रिवर्स इससे निकलती हैं। उसके बाद आता है फर्टाइल सॉइल। इस एरिया में हम देख सकते हैं बहुत सारी फर्टाइल लैंड अवेलेबल है, जिससे हमें एग्रीकल्चर में अच्छी खासी प्रोडक्शन मिलती है। नेक्स्ट आता है हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। ये एक रिवर का मेन सोर्स है। इसी तरह से हमें पता चलता है कि जहाँ पर भी रिवर्स होते हैं वहाँ पर वाटरफॉल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, या कुछ रिवर्स में नहीं भी होती हैं बट वाटरफॉल जहाँ पर हो वहाँ पर हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी ईजिली प्रोड्यूस की जा सकती है। उसके बाद आ जाते हैं फॉरेस्ट वेल्थ, जहाँ पर अबॉन्डेंट ऑफ रिवर्स देखी जा सकती है, उसके अतराफ व अतनाफ अच्छे खासे जंगलात भी हम देख सकते हैं। उसके बाद आ जाता है एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है किसका, ये Himalayan mountains का, जिससे हमें फर्टाइल प्लेन्स मिलते हैं और अच्छी खासी इरिगेशन फैसिलिटी मिलती है। इसी तरह से हम राइस की प्रोडक्शन कर सकते हैं। उसके बाद वीट, मेज, पोटैटो, टोबैको और जिंजर टी, इन सारी फसलों को हम उगा सकते हैं। उसके बाद आ जाता है टूरिज़्म। टूरिज़्म के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है क्योंकि लोग सिटीज़ की इस तनाव भरी ज़िंदगी से निकल कर अच्छी खासी फॉरेस्ट एरिया में जाना चाहते हैं। इसी तरह इसीलिए हमें बहुत सारे दून्स भी मिलते हैं, जैसे कि देहरादून, दार्जिलिंग, शिमला, कुल्लू, मनाली, मसूरी, ऐसा नैनीताल, इसी तरह की चीज़, इसी तरह के एरियाज हमें मिलते हैं। उसके बाद आ जाता है पिलग्रिमेज। पिलग्रिमेज मीन्स मजहबी मुक़द्दस जगहें। Himalayas में ऐसी ऐसी जगहें अवेलेबल हैं जैसे कि कैलाशनाथ, अमरनाथ, बद्रीनाथ, केदारनाथ, वैष्णो देवी, गंगोत्री, यमुनोत्री, इस तरह की चीज़ें पिलग्रिमेज के हिसाब से मिलते हैं। उसके बाद आ जाता है मिनरल्स। मिनरल्स के हिसाब से भी Himalayas बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। इस एरिया में हम बेसिकली देख सकते हैं कश्मीरी एरिया में coal, copper, lead, zinc, nickel, gold, silver, limestone, इसी तरह की मिनरल्स अवेलेबल हैं।